आपको सतीश धवन सेंटर भी ले चलेंगे आंध्र प्रदेश के sriharikota में, जहां से Chandrayaan 3 मिशन लॉन्च होगा। मेरे सहयोगी Srivatsan वहां पे बने हुए, वहां से भी लगातार अपडेट आप तक पहुंचाएंगे। चल, चलिए सीधा अब सीधा रुख कर लेते हैं, सीधा रुख कर लेते हैं sriharikota सतीश धवन सेंटर का। मेरे सहयोगी Srivatsan हमारे साथ बने हुए। सतीश, ना सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया की निगाहें Chandrayaan मिशन 3 पर टिकी हुई हैं। वहां पे क्या हलचल है, क्या अपडेट है, किस तरह की तैयारी?
जी रवि जी, देखिए आपने जैसा अभी साफ तौर पर कहा कि पूरी दुनिया की निगाहें हैं और हिंदुस्तान के लिए सबसे गौरवान्वित क्षण है, क्योंकि Chandrayaan 3 का लिए काउंटडाउन जो है 25 घंटे यानी कि साढ़े पच्चीस घंटे पहले शुरू हो गया था और दो बज के पैंतीस मिनट पर दस नौ आठ सात छह जब उल्टी गिनती शुरू होगी तब सबकी धड़कनें बढ़ी रहेगी, क्योंकि उसके बाद ही वैज्ञानिकों की असली परीक्षा शुरू होती है। 16 मिनट और 9 सेकंड बाद ये पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण सीमा से बाहर निकल जाएगा और 16 दिन तक पृथ्वी की कक्षा के चारों ओर चक्कर लगाता हुआ चंद्र रहेगा और 17वें दिन ऐसा कहा जा रहा है कि यह सीधा चंद्रमा के कक्ष में पहुंच जाएगा और धीरे-धीरे वहां पर अपना दायरा बढ़ाता रहेगा। तो इस तरह से यह पूरा एक प्रोसेस है और सबसे बड़ी बात है 15 साल के वैज्ञानिकों की अथक मेहनत का यह नतीजा कहा जाएगा, क्योंकि साल 2008 में जब पहला चंद्र, chandrayaan अभियान मिशन शुरू किया गया था तो उस वक्त तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने लाल किले से ऐलान किया था कि हम जल्दी ही chandrayaan पर, chandrayaan पर कदम रखने, चंद्, चंद्रमा पर कदम रखने वाले हैं। उसके बाद उनके ऐलान के 2-3 महीने बाद ISRO ने अपना रॉकेट वहां छोड़ा था। हमारा जो Chandrayaan 1 था वह चांद तक पहुंचा भी और वहां पर पानी की खोज भी कर, कर दिया और कहा कि चांद पर पानी है। मिशन Chandrayaan 2 की यदि मैं बात करूं तो वह साल 2019 में सितंबर में लॉन्च हुआ था और इस मिशन में सब कुछ ठीक-ठाक चल रहा था, लेकिन एक साथ 4 इंजन जब लैंड करवाते वक्त 4 इंजन ऑन करने के कारण गति काफी धीरे हो गई थी और जब उसको कंप्यूटर के तरीके से उसे गति को, स्पीड को बढ़ाने की कोशिश की गई तो यह पूरा क्रैश हो गया। हालांकि इसके बाद भी हमारे वैज्ञानिकों ने हार नहीं मानी और केवल 4 साल के भीतर ही उन्होंने Chandrayaan 3 मिशन को लॉन्च कर दिया और इस बार बाहुबली यान को भेजा जा रहा है, क्योंकि अब तक हमने देखा पीएसएलवी, जीएसएलवी यानी कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल और जीएसएलवी के जरिए ही अंतरिक्ष में हमारे सभी मिशन ISRO द्वारा लॉन्च किया जाता था।
ठीक है, ठीक है, ठीक है Srivatsan, Srivatsan लौटेंगे आपके पास, क्योंकि, अ, दो बजकर पैंतीस मिनट ये वक्त काफी अहम हो जाता है। इस वक्त देश Chandrayaan मिशन 3 को लॉन्च करेगा। हर एक तस्वीर, हर एक, अ, अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे।